So hello friends, welcome back to another new video तो Naakpur University के winter examination से related guys कुछ हमें जो updates है वो अब official website पर देखने को मिल रहा है कुछ backlog के जो timetables है guys वो भी release हुए है तो कौन से कौन से timetables आये है, कब से examination रहेगी and जो timetables नहीं आये है, वो कब तक आएंगे इसके बार में सारी जो information है, वो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो guys पूरा entire देखते रही है and guys देखो updates थोड़े धायन से सुनते जाओ because बहुत सारे colleges में पता है नहीं जाता है कि examination कब से रहेगी या फिर उनको ही नहीं पता होता है तो थोड़ा aware रहा करो, नहीं तो backlog वगेर के exam आ भी जाएगी चली भी जाएगी आपको पता भी नहीं लगेगा तो इसका थोड़ा ध्यान रखेगा ठीक है तो भी आपको आजाना है guys official website पे तो सबसे पहले पहले ऐसा होता था कि कोई भी examination मतलब कोई भी session की examination start होने के पहले एक notification आता था जिसमें बताया जाता था कि backlog examination इस से लेके तो इस date की बीच में conduct की जाएगी फिर regular examination कंड़क की जाएगी बट इस बार ऐसा कोई भी जो update है वो नहीं आए है तो अगर ऐसा कोई notification आएगा तब मैं आपको update दे दूँगा अभी जो winter examination की जो regular examination होगी मतलब सब्सक्राइब अगर आप final year में होगे तो final year की 7th semester की exam या फिर अगर आप third year में होगे तो third year की 5th semester की exam ये regular exam होगे ठीक है इसके पहले जिनका backlog वह अगरे लगा होगा तो backlog के even semester भी होगा और semester होगा डिपेंड करता की कहाँ पे कहाँ पे आपको जो है वह backlog लगा है तो आपको आजाना है यहाँ पर examination पर क्लिक करना है exam time table यहाँ पर आप देख सकते हो winter 2023 का जो option है वह आ चुका है यहाँ पर faculty of science, management and interdisciplinary तो सबसे पहले science and technology में हम देखते हैं तो यहाँ पर आर्केटेक्चर 4-7, 6-7 के जो backlog के papers होने वाले उसके जो timetables है वो release हो चुके है फार्मेटिकल के भी आ चुके है 6-7, 6-7, 4-7, 8-7 के फिर यहाँ पर bachelor's of technology इनके जो timetables है वो release हो चुके है तो यह backlog के timetables है ठीक है जो regular timetables है वो आने के जो regular examination है उनके timetables release होना बागी है वो भी जल्दी हो जाएंगे जैसी होगे मैं आपको update दे दूँगा या फिर मैं मेरे telegram के group पे डालूँगा वहाँ पर बहुत सारे RTV के लोग है तो वो join कर लो वहाँ से आपको कुछ ना कुछ update जो है वो मिलते रहेंगे लिंक आपको description में मिल जाएगी जो यह backlog examination है यह mainly October के month में जो है वो conduct की जारी है जो dates है किसकी date 17 है किसी के 18 किसी के 19 है ठीक है तो जो भी course होगा accordingly आप चेक कर लेना but mainly जो backlog के examination है यह October month में जो है वो conduct की जारी है अब यहाँ पर देखोगा जितने भी backlog के updates आया है तो यह सारे even के updates आया है या फिर videos देखते रहे ना आपको time पर update जो है वो मिल जाएगे या फिर टेलिग्राम के group पर जो है वो मैं डाल लूँ है ठीक है इसके अलग गईज यहाँ पर faculty of commerce and management में master of business administration ठीक है इसका जो update है वो आ चुका है इसका फोर्ट सेम का जो time table है वो आ चुका है नेक्स्ट है इस video यहाँ पर faculty of interdisciplinary studies इन में यहाँ पर चार अलग अलग courses के जो updates है वो आ चुका है तो यह भी आप check कर सकते हो hand in के भी examination जो है वो October मन में ही जो है वो conduct की जाएगी और अभी आपके मन में यह question रहेगा कि जो regular examination रहेगी मतलब regular semester की वो कब तक हो सकती है तो mainly examination October November के बीच में जो होती है winter की ठीक है updates अभी यह पहले तो backlog examination रहेगी यहाँ इसके आसपास यह आपके जो regular examination है वो रहेगी एक जाएगा हो सकता है पहले notification है कि इस इस date के बीच में examination रहेगी और फिर time table release होगे जो भी process होगी मैं आपको time पर update जो है वो कर दूँगा और मैंने यह भी बताया था कि अब कब तक आपको जो अपना exam form है वो फिल करना है तो उसकी dates के ऊपर वीडियो बनाया है वो भी आप सकते हो मैं एक playlist ही बना दूँगा आर्टी में की वो चेक करते रहते जाओ ठीक है वहाँ से आपको सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहेंगे और टेलिग्राम के ग्रूप पे भी टालते रहता हो तो वो भी आप चेक कर सकते हो ठीक है इसके अलावा अगर कोई और update आता ह है तो वो भी मैं आपको बता दूँगा तो इस वीडियो में इतना ही होप से आपके वीडियो इंफॉर्मेट्व लगा होगा और ऐसी वीडियो के लिए इस चाल को सब्सक्राइब जब से कर लेजेगा ताकि आपको टाइम पे सारे जो अपडेट्स है वो मिलते रहें